नमस्कार, मैं Dushyant Singh एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत ही बढ़िया तरीके से चल रही होगी। UPPSC RO aro के previous year questions की सीरीज हम कर रहे हैं। अब तक काफ़ी सारे विषयों पर previous year questions मैं आपको प्रोवाइड करा चुका हूँ, जैसे प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत, आधुनिक भारत, हिस्ट्री वाला पोर्शन हमने पूरा कंप्लीट कर लिया है। हिस्ट्री वाले पोर्शन में अलग से भी जो इंडियन नेशनल मूवमेंट वाला पोर्शन है मैंने आपको विस्तार से कराया, क्वेश्चन नहीं कॉन्सेप्ट के साथ में मैंने खास करके, क्योंकि इंडियन नेशनल मूवमेंट से थोड़ी सी ज़्यादा संख्या रहती है प्रश्नों की, इस वजह से मैंने उसको अलग से भी आपको कंप्लीट कराया हुआ है, वो भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा विश्व भूगोल के प्रश्नों को हमने कवर कर लिया है। पर्यावरण और पारिस्थितिकी के जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं अब तक उनको सभी को हमने कंप्लीट कर लिया है। और विज्ञान वाले सेक्शन में आपके मैं जो भौतिक और रसायन से जुड़े हुए प्रश्न हैं वो भी मैं आपको यहाँ से प्रोवाइड करा चुका हूँ। बायो वाला सेक्शन बचा है, उसको बहुत जल्दी आपको प्रोवाइड करा दूंगा। आज के इस क्लास में हम भारतीय भूगोल से जुड़े हुए प्रश्नों को देखने वाले हैं जो 2001 से लेकर के 2021 तक के ro aro के प्री और मेंस में जीएस वाले पेपर में पूछे गए हैं। तो ये previous year questions आपको बहुत अच्छी तरीके से तैयार करके जाने हैं, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ से डायरेक्टली भी मिल जाएंगे। और इसके साथ साथ इनको मैंने बिल्कुल सब्जेक्ट वाइज आपके लिए प्रोवाइड इसलिए कराया है कि आप जिस विषय की तैयारी कर रहे हैं, आप जिस विषय को भी पढ़ रहे हैं, तो उसमें आपको क्या पढ़ना है, कौन सी चीज़ पर आपको ज़्यादा फोकस करना है, इसका आइडिया आपको कौन देता है, आपको previous year questions देते हैं। तो जैसे आप Indian geography के आज के क्वेश्चंस को देखेंगे तो आपको एक अच्छा खासा आइडिया लग जाएगा कि कौन से पोर्शन पर हमको ज़्यादा ध्यान देना है, यानी प्रश्न जो है वो कहाँ से ज़्यादा संख्या में पूछे गए हैं। तो भारतीय भूगोल के प्रश्नों की संख्या क्योंकि थोड़ी सी ज़्यादा है तो इनको एक वीडियो में मैं कवर नहीं कर पाऊंगा। कवर करने को कोई दिक्कत नहीं, लेकिन वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है तो इस वजह से आपको भी थोड़ी सी बोरियत होती है, और क्योंकि वो ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाता है तो बहुत सारे लोग इंटरेस्टेड उसमें नहीं रहते हैं, मतलब पूरा वीडियो नहीं देखते हैं, तो इस वजह से इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, है ना। तो आज का पहला क्वेश्चन है, भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट। और यहाँ पर इस चीज़ को ध्यान से समझिएगा कि दक्षिणतम बिंदु को लेकर के कभी-कभी थोड़ी कंफ्यूजन हो जाती है। कैसे कि कभी-कभी ये पूछ लेता है कि मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है। तो मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु अगर बात की जाए तो यहाँ पे केप कोमोरिन है। केप कोमोरिन कहाँ पड़ता है? ये कन्याकुमारी में पड़ता है। और क्योंकि भारत की जो सीमा है वो समुद्री क्षेत्र तक भी फैली हुई है, तो पूरी तरीके से जो साउथर्न पॉइंट है अपना वो है इंदिरा पॉइंट, ठीक है। और भूमि के हिसाब से देखा जाए, जो लैंड भारत की जहाँ तक फैली हुई है उसके हिसाब से southern point camp Cape Comorin है। और वैसे देखा जाए सामुद्रिक क्षेत्र को भी अगर सम्मिलित उसमें कर लिया जाए तो इंदिरा पॉइंट जो है भारत का साउदर्न पॉइंट है। तो अब यहाँ पर आप थोड़ा सा पूर्वी, पश्चिमी और उत्तरी बिंदुओं को भी देख लीजिए, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो भारत का सबसे पूर्वी बिंदु जो है वो किबिथू है, ये अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। उत्तरी बिंदु की बात करें तो इंदिरा कॉल है जे एंड के में, और आपका पश्चिमी बिंदु जो है वो गौर माता है। ये नाम जो है कई कई जगह पर अलग अलग तरीके से भी लिखा हुआ मिल जाता है आपको, अलग अलग किताबों में अगर आप देखेंगे तो कहीं पर ये घुआर मोटा जो है लिखा होता है, कहीं पर गौर मोटा लिखा होता है, कहीं पर गौर माता के नाम से ये देखने को मिलता है। तो वो समझने की बात है। हमारा जो मेन पर्सपेक्टिव है वो ये है कि हमको समझना है कि पॉइंट कौन सा है बस। तो गौर माता पॉइंट है, ये आपका गुजरात के कच्छ क्षेत्र में पड़ता है है ना। इनके जो कोऑर्डिनेट हैं वो भी आप थोड़ा सा याद रखें तो और ज़्यादा बेटर रहेगा कि जैसे जो मुख्य भूमि का साउदर्न पॉइंट है हमारा कन्याकुमारी के केप कोमोरिन में, तो ये जो है आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश पर पड़ता है। इंदिरा कॉल उत्तरी बिंदु देखें तो सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश और दक्षिणतम बिंदु जो इंदिरा पॉइंट है वो सिक्स डिग्री एट मिनट उत्तरी अक्षांश पर पड़ता है। किबिथु जो है ये सतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर और अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर, ठीक है। तो ये जो है आपके पूर्वी, पश्चिमी, उत्तरी, दक्षिणी बिंदु हो गए। भारत का विस्तार अगर बात करें उत्तर से दक्षिण तो आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से लेकर के सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच में पड़ता है, वो आप यहाँ से भी देख सकते हैं, ठीक है, उत्तर से दक्षिण। और पूर्वी, पूर्व से पश्चिम की तरफ विस्तार की बात करें तो सतानवे डिग्री पच्चीस मिनट से लेकर के अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्वी देशांतर के बीच में भारत का जो पूर्व से पश्चिम विस्तार है वो यहाँ पर देखा जा सकता है, है ना। आप इसको यहाँ पर ऐसे मत देखिएगा जैसे मैंने यहाँ पर लिख दिया है कि उत्तर से दक्षिण, तो उत्तर से दक्षिण आप देखेंगे तो उत्तरी पॉइंट जो है आपका कहाँ पे है, देखिए सैंतीस डिग्री छः मिनट पे है, है ना। तो आप ये मत देखिएगा कि यहाँ पर उत्तर से दक्षिण लिखा है और पहले मैंने आठ डिग्री चार मिनट लिख रखा है, तो वो केवल समझाने की वजह से लिख दिया कि दक्षिण से उत्तर लिखेंगे थोड़ा सा और लगता है बोलने में, है ना, तो सिर्फ वो बोलने की वजह से लिख दिया मैंने। तो उत्तर से दक्षिण आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश। वैसे उत्तरी जो पॉइंट है वो सैंतीस डिग्री छः मिनट पर है, है ना। तो ये चीज़ आपको यहाँ से ध्यान रखनी है। दूरी की बात करें कि भारत की जो दूरी है या विस्तार है भारत का, तो उत्तर से दक्षिण कितना फैला हुआ है, ये तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर है। और पूर्व से पश्चिम इसका विस्तार देखेंगे तो दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर है। स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है भारत की, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। स्थलीय सीमा समझ रहे हैं, जैसे यहाँ पर मैं उंगली से ड्रॉ करने की कोशिश करता हूँ थोड़ा, जैसे ये भारत का मैप है, है ना, इस तरीके से। तो ये भारत का मैप है। तो स्थलीय सीमा की लंबाई का मतलब मैं यहाँ से बता रहा हूँ कि ये आप दक्षिणी भाग को देखेंगे तो दक्षिणी भाग जो है क्योंकि समुद्र से सटा हुआ है, है ना, तो ये जो ये जो पार्ट है आपका, है ना, ये जो पार्ट होगा, ये जो पार्ट है ये समुद्र से कहीं पे भी सटा नहीं हुआ है, तो ये स्थलीय सीमा है। तो इस स्थलीय सीमा की लंबाई मतलब यहाँ से ऐसे करके ऐसे, तो स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है, पंद्रह हज़ार दो सौ। अगर बात करें मुख्य भूमि की तटीय सीमा की, तो ये द्वीपों को भी इसमें सम्मिलित कर लिया जाए तो द्वीपों को मिला करके सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर जो है भारत की वो है कुल तटीय सीमा की लंबाई है। सर्वाधिक सीमा भारत की किस देश के साथ लगती है, तो ये बांग्लादेश के साथ लगती है चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर। और सबसे कम सीमा जो भारत की लगती है वो अफगानिस्तान के साथ में लगती है एक सौ छः किलोमीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुंदरबन डेल्टा किस पेड़ के लिए प्रसिद्ध है? क्योंकि इसका नाम सुंदरबन है तो इसमें सुंदरी नामक वृक्ष पाए जाते हैं और इन सुंदरी नामक वृक्षों के नाम के कारण ही इस डेल्टा का नाम सुंदरबन जो है वो पड़ा था। ये भारत और बांग्लादेश में फैला हुआ है। बांग्लादेश यानी पहले जो भारत का ही हिस्सा हुआ करता था, तो भारत में मुख्य रूप से पश्चिम बंगाल वाला क्षेत्र और बांग्लादेश, तो इन क्षेत्रों में जो है सुंदरबन डेल्टा का विस्तार है। ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। गंगा, ब्रह्मपुत्र और मेघना नदियों द्वारा इसका निर्माण होता है और ये दुनिया के सबसे बड़े सदाबहार वनों के लिए जाना जाता है। 2001 में सुंदरबन डेल्टा को यूनेस्को द्वारा जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र में जो है वो शामिल कर लिया गया था। भाखड़ा नांगल बाँध से जुड़ा हुआ प्रश्न पूछा गया किस नदी पर है, तो ये सतलज नदी पर है। भाखड़ा नांगल बाँध एशिया का दूसरा सबसे ऊंचा बांध है और ये पंजाब और हिमाचल प्रदेश की सीमा पर स्थित है। भूकंपीय क्षेत्र में विश्व का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बांध जो है वो भाखड़ा नांगल बांध माना जाता है। टिहरी बांध जो है इसकी ऊंचाई है 260 मीटर, तो टिहरी बांध के पास में लगभग 225.55 मीटर ऊंचा भारत का दूसरा सबसे ऊंचा स्थान जो है वो भाखड़ा नांगल बांध माना जाता है और जो पहला है वो टिहरी है, ठीक है, टिहरी वाला बांध जो है। इसका जलाशय जो है, यानी भाखड़ा नांगल बांध के जलाशय की बात हो रही है, इसका जलाशय जो है गोविंद सागर के नाम से जाना जाता है। भाखड़ा नांगल बांध 1948 में इसका निर्माण स्टार्ट हुआ और 1963 में ये जो है बन करके तैयार हो गया था। दरमा और व्यास घाटियों को जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? तो दरमा और व्यास घाटियों को जोड़ने वाला दर्रा है आपका सिनला दर्रा। सिनला दर्रा की ऊंचाई है पाँच हज़ार चार सौ पंचानवे किलोमीटर, पाँच हज़ार चार सौ पचानवे मीटर की ऊंचाई पर जो है सिनला दर्रा पाया जाता है। इससे जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसे दरमा और व्यास घाटियों का नाम यहाँ पे आ रहा है, तो ये दरमा और व्यास घाटियाँ हैं कहाँ पर, कहाँ पर इनकी अवस्थिति है, तो ये उत्तराखंड में है। खतलिम हिमनद जो है ग्लेशियर, खतलिंग हिमनद से किस नदी का उद्गम होता है? यहाँ पर थोड़ा उल्टा लिख गया है, कोई इश्यू नहीं है इसमें, उल्टा ऐसे लिख गया है क्योंकि हाथ से लिखता हूँ, आपको पता है इन सारी चीज़ों को मैं, तो कभी-कभी एरर्स हो जाती हैं। खतलिंग हिमनद का उद्गम स्थान, तो ये ऐसे नहीं है, ये है खतलिंग हिमनद किसका उद्गम स्थान है, मतलब खतलिंग ग्लेशियर से कौन सी नदी निकलती है, इस तरीके का प्रश्न था। तो ये भीलांगना नदी खतलिंग हिमनद से निकलती है। खतलिंग हिमनद जो है ये रुद्रप्रयाग, टिहरी और उत्तरकाशी के संगम पर स्थित है। हिमालय में मुख्य सीमा भ्रंश यानी एमसीटी, मेन सेंट्रल थ्रस्ट, ये किस किस चीज़ को अलग करता है, मतलब किसकी विभाजक सीमा पर जो है एमसीटी स्थित है। तो एमसीटी जो है ये महान हिमालय और लघु हिमालय को अलग करता है। इसके अलावा एमबीटी का नाम भी आपको पता होना चाहिए, एचएफएफ का नाम भी आपको पता होना चाहिए। एमबीटी क्या है? मेन बाउंड्री थर्ड थ्रस्ट इसको बोलते हैं। ये लघु हिमालय और शिवालिक हिमालय के बीच में है, यानी ये लघु और शिवालिक हिमालय की सीमा का निर्धारण करता है एमबीडी, मेन बाउंड्री थ्रस्ट।
हिमालयन फ्रंट फॉल्ट जो है ये शिवालिक हिमालय और विशाल मैदान के बीच की बाउंड्री तय करता है, एच एफ एफ। यहाँ पर एक चीज़ और आपको पता होना चाहिए कि जो मेन सेंट्रल थ्रस्ट है, एम सी टी है, ये जो है भूकंपीय दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। इसके नीचे का जो क्षेत्र है, एम सी टी के नीचे का जो एरिया है, वो लगातार टेक्टोनिक एक्टिविटीज़ के लिए जाना जाता है। निरंतर विवर्तनिक गतिविधियां जो है एम सी टी के नीचे के क्षेत्र में होती रहती हैं। म्यांमार की सीमा के सहारे भारत के राज्यों का उत्तर से दक्षिण सही क्रम पूछा गया था। तो ये जो है नॉर्थ ईस्ट वाला पोर्शन है जो मैंने अलग से मैप यहाँ पर आपके लिए बनाया हुआ है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये पूछ रहा है कि म्यांमार की सीमा के सहारे भारत के कौन-कौन से स्टेट्स जो हैं उनका नॉर्थ टू साउथ जो है ऑर्डर पूछा गया, क्रम पूछा गया। तो ये जो है यहाँ पर आप देखेंगे तो ये वाला क्षेत्र जो है ये म्यांमार का क्षेत्र है और म्यांमार के क्षेत्र से सटे हुए भारतीय राज्यों का क्रम देखेंगे तो सबसे ऊपर आपका पड़ता है अरुणाचल प्रदेश, उसके नीचे आप आएंगे तो नागालैंड, फिर उसके नीचे आएंगे तो मणिपुर, फिर उसके नीचे आएंगे तो मिजोरम। तो ये उत्तर से दक्षिण की तरफ देखेंगे, ये उत्तर है ऊपर, नीचे दक्षिण है। तो उत्तर की तरफ से देखेंगे तो सबसे पहले अरुणाचल आएगा, फिर नागालैंड आएगा, फिर मणिपुर आएगा, फिर मिजोरम आएगा। कथन और कारण से, कथनों से जुड़ा हुआ प्रश्न था क्योंकि तीन चार कथन दिया, दे दिए जाते हैं और फिर आपसे पूछता है कि निम्न में से कौन सा एक कथन सही नहीं है। इस तरीके के प्रश्न भी जो है पूछे जाते हैं। तो गोदावरी दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है, ठीक है, सही है। और ये जो है प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी मानी जाती है, चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। इसको बूढ़ी गंगा भी कहा जाता है। इसके साथ साथ कोसी नदी जो है इसको बिहार का शोक कहा जाता है, ये भी सही है। कावेरी नदी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है। और ब्रह्मपुत्र नदी से जुड़ा हुआ कथन भी इसमें था कि ब्रह्मपुत्र जो है एक पूर्ववर्ती नदी तंत्र अपवाह का उदाहरण है, तो ये भी सही है कि ब्रह्मपुत्र जो है ये पूर्ववर्ती नदी तंत्र अपवाह का ही उदाहरण है। किस देश के पास विश्व का सबसे बड़ा बॉक्साइट का संचित भंडार है? तो ये सबसे ज़्यादा जो भंडार पाया जाता है, संचित भंडार की बात हो रही तो गिनी के पास पाया जाता है। दूसरे स्थान पर वियतनाम आता है, तीसरे नाम पर आपका ऑस्ट्रेलिया, फिर चौथे स्थान पर आपका ब्राजील आता है। भारत के संदर्भ में अगर बात करें तो भारत में बॉक्साइट उत्पादन और संचित भंडार की दृष्टि से प्रथम स्टेट जो है, पहला राज्य है, वो उड़ीसा है। उड़ीसा में सबसे ज़्यादा जो है बॉक्साइट का उत्पादन होता है और संचित भंडार भी जो है सबसे ज़्यादा उड़ीसा में ही है। भारत में औसत समुद्र तल किस तट से मापा जाता है? तो चेन्नई तट से जो है ये इसका मेजरमेंट किया जाता है। सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? विशाखापत्तनम है। और इस तरीके से प्रश्न आया था कि मुंबई और जो कोच्चि बंदरगाह है ये किस प्रकार के बंदरगाह हैं, मतलब कृत्रिम बंदरगाह हैं या प्राकृतिक बंदरगाह हैं? तो ये प्राकृतिक बंदरगाह हैं दोनों के दोनों। और मुंबई को भारत का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है, ठीक है, गेटवे ऑफ इंडिया यहीं पर है। कोच्चि जो है ये वेलिंगटन द्वीप और वल्लार पदम द्वीप के बीच में स्थित है, कोच्चि बंदरगाह की बात हो रही है। जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह को नावा शेवा पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है। कांडला बंदरगाह जो है इसका नाम जो है वर्तमान नाम है दीनदयाल बंदरगाह, इसका नाम चेंज कर दिया गया है। और मोरमुगाओ पोर्ट जो है ये काफ़ी बार पूछा गया पीसीएस में भी कि ये कहाँ का बंदरगाह है, तो ये गोवा का बंदरगाह है। और ये किस नदी के मुहाने पर स्थित है? ये जुआरी नदी के मुहाने पर स्थित है।
यमुना नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? तो ये उत्तरकाशी, जो उत्तराखंड का उत्तरकाशी जिला है, उसके बंदरपूंछ नामक स्थान से निकलती है। बंदरपूंछ के पश्चिमी भाग में यमुनोत्री हिमनद है, ठीक है, जहाँ से यमुना नदी का उद्गम होता है और ये गंगा में प्रयागराज में मिलती है। प्रयागराज में गंगा से इसका मिलन हो जाता है और वहाँ तक यानी प्रयागराज में गंगा से मिलने तक ये बंदरपूंछ से लेकर के और प्रयागराज तक लगभग तेरह सौ चौरासी किलोमीटर की दूरी तय करती है। मतलब इसकी लंबाई जो है प्रयागराज तक कितनी है? तेरह सौ चौरासी किलोमीटर है। इसकी सहायक नदियों की बात करें तो टॉन्स नदी, हिंडन, गिरी, चंबल, केन, ये सारी नदी यमुना नदी की सहायक नदियां हैं। बांग्लादेश की सीमा से सटे हुए राज्य वो कौन कौन से हैं? तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया। तो देखिए यहाँ पर ये बांग्लादेश पड़ता है आपका, बांग्लादेश से पश्चिम बंगाल सटा हुआ है। इसके अलावा असम, इसके अलावा मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, ये जो राज्य हैं, ठीक है, ये पांच राज्य जो हैं ये बांग्लादेश की सीमा को स्पर्श करते हैं। हरिके बैराज जो कि इंदिरा गांधी नहर का प्रमुख जल स्रोत है, ये किन नदियों के संगम पर स्थित है? हरिके बैराज व्यास और सतलज नदियों के संगम पर स्थित है और इंदिरा गांधी नहर जो है वो इसी से निकलती है। इंदिरा गांधी नहर जो है ये भारत की सबसे लंबी नहर है, इसकी कुल लंबाई 650 किलोमीटर है। राजस्थान में सिंचाई की दृष्टि से इंदिरा गांधी नहर का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। काफ़ी सारे एरियाओं को जो है सिंचाई के लिए जल उपलब्ध कराने का काम इंदिरा गांधी नहर के द्वारा किया जाता है। दुलहस्ती पावर स्टेशन ये किस नदी पर है? तो ये चिनाब नदी पर है, जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ जिले में। चिनाब नदी पर कुछ अन्य परियोजनाएं भी हैं, जैसे बगलीहार परियोजना, ये भी चिनाब नदी पर है, ये जम्मू कश्मीर के डोडा जिले में पड़ती है। सलाल परियोजना ये भी चिनाब नदी पर है, जम्मू कश्मीर के रियासी जिले में पड़ती है। चिनाब नदी का निर्माण चंद्र और भागा के संगम से हुआ है और ये जो चिनाब नदी है ये जास्कर श्रेणी के लाहुल स्पीति के बारालाचा दर्रे के पास से निकलती है। तुलबुल परियोजना भी काफी बार पूछा गया है। तुलबुल परियोजना और उरी बांध जो है ये झेलम नदी पर है। चमेरा बांध और थेइम बांध जो है ये दोनों रावी नदी पर हैं। भारत की सबसे पुरानी तेल शोधन इकाई डिगबोई असम में है, 1901 में इसकी स्थापना हुई थी। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे हल्दिया जो तेल शोधन इकाई है ये पश्चिम बंगाल में है। कोयली ये गुजरात में पड़ती है। मथुरा आप जानते हैं यूपी में ही है। डिगबोई वाली जो तेल शोधन इकाई है भारत की, इसको भारतीय हाइड्रोकार्बन क्षेत्र की गंगोत्री के उपनाम से भी जाना जाता है। सर्वाधिक कोयला उत्पादक राज्यों में देखेंगे तो सबसे ज़्यादा छत्तीसगढ़, उसके बाद में उड़ीसा, फिर मध्य प्रदेश, फिर झारखंड। अब यहाँ से आप एक चीज़ अनुमान लगाएंगे कि भारतीय भूगोल से प्रश्न सबसे ज़्यादा कौन से पोर्शन से पूछे जा रहे हैं। तो भारतीय भूगोल से सबसे ज़्यादा प्रश्न जो पूछे गए हैं वो सबसे ज़्यादा अगर टाइप की बात करें तो सुमेलन और कथन वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं। खास करके मैचिंग वाले प्रश्नों की संख्या थोड़ी सी ज़्यादा रही है अपेक्षाकृत अन्य चीज़ों से। और इसमें भी सुमेलन में जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो ये पूछे जा रहे हैं कि कौन सी चीज़ कहाँ पर ज़्यादा मात्रा में प्रोडक्शन जिसका होता है। इसके अलावा जो औद्योगिक क्षेत्र हैं या इसके अलावा जो आपके खनन क्षेत्र हैं या जो भी लौह अयस्क उत्पादक क्षेत्र हैं, तो इस तरीके के क्वेश्चन जो है क्वेश्चन जो है वो सबसे ज़्यादा संख्या में भारतीय भूगोल में देखने को मिले हैं। तो इस वाले पोर्शन पर थोड़ा सा आप ठीक ठाक तरीके से ध्यान देंगे। हालांकि अभी टाइम है थोड़ा सा, मैं आपको जितने भी जितने भी खनिज हैं या जितने भी कह सकते हैं फसलों से जुड़ी हुई चीज़ें हैं कि किस चीज़ का प्रोडक्शन कहाँ पे होता है, तो ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा संख्या में पूछी जा रही हैं। तो इनका एक जो अपडेटेड डाटा है पूरा का पूरा वो मैं आपको मैं बहुत जल्दी यहाँ से प्रोवाइड करा दूंगा, तो आपको कोई भी दिक्कत उससे नहीं होगी। बैलाडीला खान ये कहाँ पे पड़ती है? छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा जिले में पड़ती है और ये लौह अयस्क उत्पादन के लिए जानी जाती है। राजा सांसी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये कहाँ पे है? अमृतसर में है। और भारत में जो नागर विमानन की सबसे बड़ी इकाई किसको माना जाता है तो वो है आपकी भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, उन्नीस सौ पचानवे में इसकी स्थापना हुई थी। वन अनुसंधान संस्थान देहरादून, स्थापना इसकी 1906 में और उन्नीस सौ इक्यानवे में इसको यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के द्वारा डीम्ड यूनिवर्सिटी घोषित कर दिया गया था। भारतीय चावल शोध संस्थान ये कहाँ पे है? कटक में। तो शोध संस्थान भी आपको थोड़े से देख लेने हैं, यहाँ से भी प्रश्न पूछे गए हैं। तो भारतीय चावल शोध संस्थान कटक में है। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान की बात करें तो ये मनीला में है, फिलीपींस में। सर्वाधिक कोयला भंडार तो ये कहाँ पे पाए जाते हैं? गोंडवाना लैंड, ठीक है, झारखंड में। और यहाँ पे भी अगर देखेंगे तो कौन सी प्रमुख खाने हैं गोंडवाना लैंड की, तो झरिया, बोकारो, धनबाद, ठीक है, ये ये खाने जो है कोयला प्रोडक्शन के लिए देखी जाती हैं। सिलिकॉन स्टेट किसको कहा जाता है? कर्नाटक को कहा जाता है। सिलिकॉन वैली की अगर बात की जाए तो उत्तरी कैलिफोर्निया जो कि यूएसए में है, यूएसए के सैन फ्रांसिस्को खाड़ी क्षेत्र का जो दक्षिणी भाग है वो प्रमुख रूप से सिलिकॉन वैली उसको नाम दिया जाता है। कालागढ़ बांध किस नदी पर है? ये रामगंगा नदी पर है और इसी वजह से इसको रामगंगा बांध भी कहा जाता है। ये कहाँ पर है? ये उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल में है। 128 मीटर इसकी ऊंचाई है। मैचिंग से जुड़ा हुआ क्वेश्चन, सुंदरवन ये कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में। भितरकनिका ये मैंग्रोव है, है ना, जो आर्द्रभूमि क्षेत्र आपका होता है, मैंग्रोव वैंग्रोव वहाँ पे पाए जाते हैं। भितरकनिका ये जो है आपका उड़ीसा में है। पिचवरम ये तमिलनाडु में है। वेम्बनाड झील ये कहाँ पे है? आपकी केरला में है। पश्चिम दिशा में बहने वाली भारतीय नदियों से जुड़ा हुआ प्रश्न पूछा गया, तो प्रमुख रूप से तो दो नदियां हैं, नर्मदा और ताप्ती, और अधिकांशतः जो प्रश्न पूछा जाता है पश्चिम दिशा में बहने वाली नदियों से जुड़ा हुआ वो नर्मदा और ताप्ती, या फिर इसको तापी भी कहते हैं, नर्मदा या तापी से जुड़ा हुआ ही पूछा जाता है। इनके अलावा साबरमती, माही, लूनी ये नदियां भी पश्चिम दिशा की ओर बहती हैं। तो यहाँ पर हम थोड़ी सी अतिरिक्त जानकारी देखेंगे नर्मदा और ताप्ती के बारे में। तो नर्मदा नदी की बात करें तो यह मध्य प्रदेश में अमरकंटक के पास मैकला रेंज से लगभग एक हज़ार सत्तावन मीटर की ऊंचाई पर निकलती है। और नर्मदा नदी पर ही अगर देखेंगे जबलपुर में एक स्थान है भेड़ाघाट, वहाँ पर धुआंधार जलप्रपात भी जो है इसी नदी के ऊपर बनाया गया है।
यहाँ पर देखेंगे अमरकंटक से खंबात खाड़ी तक जो ये अपनी दूरी तय करती है वो 1310 किलोमीटर की लंबाई में दूरी तय करती है। ये जो है सबसे बड़ी नदी है पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों में और ये जो है भ्रंश घाटी में बहती है। दोनों ही नदियाँ, चाहे आप नर्मदा की बात करें, ताप्ती की बात करें, दोनों ही भ्रंश घाटी में बहने वाली नदियाँ हैं। नर्मदा की बात करेंगे तो इसे नर्मदा नदी के द ट्विन और द हैंडमेड के नाम से भी जाना जाता है ताप्ती नदी को। ताप्ती नदी को नर्मदा नदी के द ट्विन या द हैंडमेड के नाम से भी जाना जाता है। लंबाई इसकी 724 किलोमीटर है। इसका उद्गम कहाँ से होता है? तापी का मध्य प्रदेश के मुल्ताई आरक्षित वन के पास में सात सौ बावन किलोमीटर, सात सौ बावन मीटर, सॉरी, सात सौ बावन मीटर की ऊंचाई से जो है ये निकलती है। पश्चिमी हिमालय की शीतोष्ण पेटी या टेम्परेट जोन जिसको कहते हैं, इसमें किस वृक्ष का बाहुल्य पाया जाता है? तो देवदार के पेड़ जो है पश्चिमी हिमालय की शीतोष्ण पेटी में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं। पश्चिमी हिमालय पर 1800 से 3000 मीटर की ऊंचाई पर शीतोष्ण कोणधारी वन पाए जाते हैं और 900 से 18 मीटर की ऊंचाई पर चीड़ वाले पेड़ों की अधिकता जो है वो देखने को मिलती है। किस मिट्टी की जलधारण क्षमता सबसे कम होती है? तो दोमट बलुई मिट्टी जो होती है ये जो है जलधारण क्षमता में सबसे कम होती है। महिलाओं के परंपरागत परिधान और ये परिधान किस राज्य से संबंधित हैं, इससे जुड़ा हुआ प्रश्न पूछा गया। तो बोकू परिधान जो है ये सिक्किम से जुड़ा हुआ है। महिलाओं के परिधान हैं सारे के सारे। मेखला जो है ये असम में पहना जाता है, मुंडू केरल में और फेरन जो है ये जम्मू कश्मीर से संबंधित है। धौलाधार श्रेणी की प्रमुख जनजाति कौन सी है? तो लेप्चा जनजाति प्रमुख रूप से धौलाधार श्रेणी में पाई जाती है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि धौलाधार श्रेणी कहाँ पे स्थित है। तो जो लघु हिमालय श्रेणी है ये शिवालिक के उत्तर में स्थित है और इसी में, ठीक है, लघु हिमालय श्रेणी में ही धौलाधार श्रेणी जो है वो अवस्थित है। कुछ अन्य जनजातियां देखते हैं, जैसे अबोर जनजाति असम में पाई जाती है, गद्दी जनजाति हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है, थारू जनजाति उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश के गोरखपुर और जो तराई क्षेत्र है वहाँ पर जो है थारू जनजाति का निवास स्थान है। पर्यटन स्थल और उससे संबंधित राज्य, जैसे चकराता पर्यटन स्थल ये उत्तराखंड में है, हफलांग ये असम में है, कालिम्पोंग ये वेस्ट बंगाल में है और कुफरी पर्यटन स्थल जो है ये हिमाचल प्रदेश में है। बांध और उनसे संबंधित राज्य, फरक्का बांध ये पश्चिम बंगाल में है, घाट प्रभा ये कर्नाटका में है, हीराकुंड उड़ीसा में है और काकरापार ये जो है आपका गुजरात में है तापी नदी पर। कुछ अन्य तथ्य यहाँ से आप देखें, ये भी महत्वपूर्ण है। फरक्का बांध का जो निर्माण हुआ था 1975 में हुआ था। इसे भागीरथी हुगली नदी प्रणाली के क्षेत्र और नौवहन क्षमता में सुधार करके कोलकाता बंदरगाह के संरक्षण और उसकी रखरखाव की जो आवश्यकता थी उसके लिए बनाया गया था। हीराकुंड बांध की बात करें तो ये महानदी पर है और भारत में सबसे लंबा बांध है। उन्नीस सौ सत्तावन में इसका परिचालन प्रारंभ हुआ था। ये स्टार्ट जो है कब से हुआ? 1957 से। सबसे ऊंचा बांध जो है वो टिहरी बांध है, ये भागीरथी नदी पर है उत्तराखंड में।
कुछ अन्य बहुउद्देशीय परियोजनाओं और वे किन नदियों के आसपास हैं उनसे जुड़ा हुआ प्रश्न पूछा गया, जैसे इडुक्की परियोजना ये पेरियार नदी पर है, कहाँ पे है? ये केरला में। माता टीला परियोजना ये यूपी के ललितपुर में है, बेतवा नदी पर। नागार्जुन सागर परियोजना ये आंध्र प्रदेश में कृष्णा नदी पर है। और पोचमपाद या इसका एक अन्य नाम भी है श्रीराम सागर परियोजना, ये तेलंगाना में गोदावरी नदी के पास है। अगला प्रश्न है कथन और कारण से जुड़ा हुआ। कथन है पश्चिमी घाट की तुलना में पूर्वी तट चक्रवातों द्वारा अधिक प्रभावित है। बिल्कुल सही बात है। कारण है इसका कि भारत का जो पूर्वी तट है उत्तरी पूर्वी व्यापारिक हवाओं की मेखला में पड़ता है, तो ये कारण भी इसका सही है और कारण कथन की स्पष्ट रूप से व्याख्या भी करता है, क्योंकि भारत का जो ईस्टर्न कोस्ट है वो उत्तरी पूर्वी व्यापारिक हवाओं के क्षेत्र में पड़ता है, इसी वजह से पश्चिमी घाट की तुलना में पूर्वी तट जो है वो चक्रवातों से ज़्यादा प्रभावित रहता है। यहाँ पर कुछ अतिरिक्त जानकारी अगर देखें कि भारत का जो पूर्वी और पश्चिमी तट है वहाँ पर जो स्थानीय वर्षा होती है वो मानसून के प्रारंभ और अंत में हो जाती है, और उत्तरी पश्चिमी भारत में जो स्थानीय वर्षा होती है शीतकाल की व्यवस्था विशेष रूप से जिसको मावठ कहा जाता है, ये किसके कारण होती है? ये शीतोष्ण चक्रवातों के कारण होती है। भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध नाभिकीय ईंधन कौन सा है? तो ये थोरियम है, और थोरियम विशेष रूप से केरल में पाया जाता है, फिर उसके बाद में झारखंड में पाया जाता है। केरल में जो मोनोजाइट रेत होती है या बालू होती है उसी में जो है वो थोरियम यहाँ पर उपलब्ध रहता है। स्थान, उद्योग, इनसे सुमेलन से जुड़ा हुआ प्रश्न है। विशाखापत्तनम किस उद्योग के लिए जाना जाता है? तो ये पोत निर्माण उद्योग के लिए जाना जाता है। मुरी जो कि झारखंड में है ये एल्यूमिनियम उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। गुड़गांव विशेष रूप से मोटर गाड़ियों के लिए जाना जाता है, और कानपुर का जो पनकी है ये उर्वरक उद्योग के लिए जाना जाता है। अणुशक्ति केंद्र और उनके स्थानों से सुमेलन से जुड़ा हुआ प्रश्न। नरौरा अणुशक्ति केंद्र ये आपका कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में है। काकरापार परियोजना ये आपकी गुजरात में है। रावत भाटा ये राजस्थान में है। कैगा जो है अणुशक्ति केंद्र ये आपका कर्नाटका में है। अगला प्रश्न है लिग्नाइट जो है ये निकृष्ट कोटि का कोयला है, मतलब सबसे खराब कोटि का कोयला है, जिसमें कार्बन की मात्रा 45 टू 55 परसेंट होती है। कारण क्या है कि भारत में झारखंड जो है लिग्नाइट का सबसे प्रमुख उत्पादक है। तो जो कथन है पहला वाला ये सही है। लिग्नाइट की जो क्वालिटी होती है, लिग्नाइट टाइप का जो कोयला होता है वो एक ख़राब क्वालिटी का कोयला होता है, जिसमें कार्बन की मात्रा 40-50 परसेंट के आसपास होती है। भारत में झारखंड जो है लिग्नाइट का सबसे प्रमुख उत्पादक नहीं है, ठीक है। लिग्नाइट जो होता है इसको भूरा कोयला भी कहा जाता है, और देश का 75 परसेंट लिग्नाइट कोयला जो है ये कहाँ पाया जाता है? तमिलनाडु में पाया जाता है, झारखंड में नहीं पाया जाता लिग्नाइट टाइप का कोयला। ये सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? तमिलनाडु में पाया जाता है, और तमिलनाडु में भी अर्काट जिले के नेवेली क्षेत्र में विशेष रूप से इसके अपार भंडार देखने को मिलते हैं। अब यहाँ पर देख लीजिए, कार्बन की घटती गुणवत्ता के अनुसार कोयले के प्रमुख प्रकार, मतलब सबसे उच्च कोटि का कोयला जो होता है वो एंथ्रासाइट होता है, अस्सी से पिचानवे प्रतिशत के आसपास इसमें कार्बन की मात्रा होती है।
बिटुमिनस इसके बाद में आता है, इसमें 55 से पैंसठ परसेंट के आसपास कार्बन होता है। लिग्नाइट जो होता है इसमें 45 से 55 परसेंट कार्बन होता है और सबसे खराब कोटि का जो कोयला होता है वो पीट कोयला होता है, इसमें केवल 35 से 45 परसेंट के आसपास जो है कार्बन की मात्रा होती है। सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? तो गुजरात है। गुजरात की तटरेखा सबसे ज़्यादा लंबी है, एक हज़ार दो सौ चौदह दशमलव सात किलोमीटर के आसपास। इसके बाद में दूसरा सबसे लंबी तटरेखा वाला राज्य जो है वो आंध्र प्रदेश है। सबसे लंबा गुजरात की तटरेखा है। सबसे छोटी तटरेखा किस स्टेट की है? तो ये गोवा की है, केवल 132 किलोमीटर। और यहाँ पर इन दोनों के नाम भी आपको याद रखने हैं, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तीसरा राज्य यहाँ पे क्या है आपका महाराष्ट्र है। ये सबसे लंबी तटरेखा वाले राज्य हैं, तीन राज्य, गुजरात, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र। सबसे छोटी तटरेखा गोवा की है। दामोदर किसकी सहायक नदी है? ये हुगली की सहायक नदी है। दामोदर नदी का उद्गम कहाँ से होता है? छोटा नागपुर पठार से होता है। इसकी सहायक नदियों की बात करें तो कोनार, जमुनिया, बराकर, ये नदियां जो हैं दामोदर की सहायक नदियां हैं। दामोदर नदी बंगाल में हुगली नदी से मिल जाती है और इसे पूर्व का शोक भी कहा जाता है, मतलब इसका उपनाम इसको दिया जाता है दामोदर को पूर्व का शोक। डूरंड लाइन किन देशों के बीच सीमा रेखा है? ये भारत और अफगानिस्तान के बीच में है, 1893 में इसका निर्धारण हुआ था। मैकमोहन रेखा भारत और चीन के बीच में है। रेडक्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच में सीमा रेखा है। सबसे ज़्यादा कॉफ़ी का प्रोडक्शन कौन सा स्टेट करता है? कर्नाटका। उसके बाद में दूसरे स्थान पर केरला आता है, तीसरे स्थान पर तमिलनाडु आता है। लेटराइट मिट्टी से जुड़ा हुआ प्रश्न पूछा गया, तो यहाँ पर मैंने इससे जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो सारे के सारे यहाँ पर ऐड करने का प्रयास किया है। लेटेराइट मिट्टी विशेष रूप से उच्च वर्षा वाले क्षेत्रों में और ऐसे क्षेत्रों में जहाँ तीव्र अपक्षय होता है, इन क्षेत्रों में जो है लेटराइट मिट्टी पाई जाती है। उच्च वर्षा का मतलब यहाँ पर 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा वर्षा हो जिन क्षेत्रों में और अपक्षय की प्रक्रिया वो है वो तेजी से हो, उन क्षेत्रों में विशेष रूप से लेटराइट मिट्टी का जमाव देखने को मिलता है। इसकी प्रकृति जो होती है वो अम्लीय प्रकृति होती है लेटराइट मिट्टी की, और कृषि के लिए यह बहुत ज़्यादा उपयुक्त नहीं मानी जाती है। हालांकि उर्वरक और कंपोस्ट का यूज़ करके इसको कुछ फसलों के योग्य बनाया जा सकता है। लेटराइट मिट्टी डिकम्पोजिशन का लास्ट प्रोडक्ट होती है, अपघटन के अंतिम उत्पाद के रूप में इसको देखा जाता है। इसका रंग जो होता है, क्योंकि इसमें लाल बालू और बजरी की थोड़ी सी ज़्यादा मात्रा होती है, इस वजह से हल्के लाल रंग की लेटराइट मिट्टी होती है। इसमें विशेष रूप से जो वृक्षारोपण फसलें हैं, यानी जिनमें जिनमें एक तरह से कह सकते हैं जो पौध टाइप की लगाई जाती है, जैसे चाय की खेती हो गई, रबड़ की, कॉफ़ी, काजू, ऐसी जो वृक्षारोपण वाली जिनके पेड़ लगाए जाते हैं, बीज नहीं बोए जाते, वैसी फसलें जो है लेटराइट मिट्टी में ज़्यादातर मात्रा में देखी जाती हैं। इसमें चूना, नाइट्रोजन, मैग्नीशियम और ह्यूमस की कमी होती है और इसका सर्वाधिक विस्तार स्टेट्स के हिसाब से देखा जाए तो सबसे ज़्यादा केरला में, उसके बाद में महाराष्ट्र में है। कौन भारत के कोयला निक्षेपों का प्रमुख स्रोत है? तो गोंडवाना तंत्र जो है ये जो है भारत के कोयला निक्षेपों का सबसे प्रमुख स्रोत माना जाता है। गोंडवाना तंत्र में भी अगर प्रमुख कोयला क्षेत्रों को देखा जाए तो दामोदर घाटी के क्षेत्र, सोन घाटी, महानदी घाटी, गोदावरी घाटी, सतपुड़ा कोयला क्षेत्र और राजमहल कोयला क्षेत्र जो है ये गोंडवाना तंत्र के अंतर्गत आने वाले मुख्य कोयला क्षेत्र माने जाते हैं। भारत के कुल संचित भंडार का 96% कोयला जो है वो गोंडवाना टाइम का है, गोंडवाना काल का है, और शेष 4% जो कोयला है वो टर्शियरी और मेसोजोइक कालों में जो है बना हुआ है। कृष्णा नदी से जुड़ा हुआ प्रश्न था, ये कहाँ से निकलती है, उद्गम स्थान क्या है इसका? ये पश्चिमी घाट के महाबलेश्वर जो कि महाराष्ट्र में है वहां से इसका जो है उद्गम होता है। सहायक नदियों की बात करें तो कोयना, वर्णा, पंचगंगा, दूधगंगा, घाट प्रभा, आपका मालप्रभा, भीमा, तुंगभद्रा, मूसी, ये सारी नदियां कृष्णा नदी की सहायक नदियां मानी जाती हैं। इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस, इसका मुख्यालय जो है वो कहाँ पे है? तो ये नागपुर में है और इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस की स्थापना 1 मार्च 1948 को हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न है मैचिंग से रिलेटेड, केंद्र और उद्योग। अरे ये तो छूट गया, यहाँ पर लिखा नहीं है, यहाँ पर ये मिस हो गया है, चलिए इसको नोट डाउन कर लीजिएगा अगर आपके पास पेन कॉपी हो तो। कनकी नारा जो है ये आपका वेस्ट बंगाल में पड़ता है, पश्चिम बंगाल में, ठीक है। कनकी नारा ये जो स्थान है आपका पश्चिम बंगाल में पड़ता है, ये जूट उत्पादन के लिए जाना जाता है, मतलब जूट उद्योग के लिए। तो आपको पता है पश्चिम बंगाल जूट उद्योग में जो है सबसे आगे है। विरुधनगर ये तमिलनाडु का एक जिला है विरुधनगर, और ये सूती वस्त्र उद्योग के लिए प्रसिद्ध है विरुधनगर। चन्नापटना, ये जो स्थान है चन्नापटना, ये कर्नाटका में है और ये रेशम उद्योग के लिए जाना जाता है चन्नापटना, ध्यान रखेंगे रेशम उद्योग चन्नापटना। और भदोही आपको पता ही होगा उत्तर प्रदेश का एक जिला है और ये कालीन उद्योग के लिए प्रसिद्ध है भदोही, है ना। नून माटी तेल शोधक कारखाना ये कहाँ पे है? ये गुवाहाटी में, असम में है। बरौनी तेल शोधक कारखाना गोरखपुर यूपी, और आपका कोयली तेल शोधक कारखाना जो है ये बड़ोदरा गुजरात में है। भारत का शीर्षस्थ बॉक्साइट उत्पादक राज्य, सबसे ज्यादा बॉक्साइट का उत्पादन उड़ीसा, फिर उसके बाद में गुजरात, झारखंड, छत्तीसगढ़। ये जो उत्पादक स्टेट हैं, मैं हालांकि मैंने मतलब अपनी समझ से मैंने इसको सही तरीके से ही लिखा है, लेकिन एक बार थोड़ा सा आपका कर्तव्य ये बनता है कि थोड़ा सा अपडेट कर दीजिएगा अगर कोई चीज़, जैसे हो सकता है मैं डेटा में थोड़ी सी मिस्टेक हो गई हो, है ना। वैसे मैं ये कह रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट मैंने सही तरीके से लिखा है, क्योंकि मेरे पास अभी इससे रिलेटेड जो मैं एक बुक मंगा रहा था वो मेरे पास अभी तक पहुंची नहीं है, जो आपकी पता है ईयर बुक होती है जो, उसमें सारे प्रोडक्शन वगैरह सारी चीज़ों के लिखे हुए होते हैं, तो मैं जल्दी से जल्दी उसको मंगा रहा हूँ और उसके बाद मैं जो भी प्रमुख चीज़ों के प्रोडक्शन से जुड़ी हुई चीज़ें हैं वो मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। तो एक बार इसको देख लीजिएगा, है ना, क्योंकि आ, मैं आपसे हमेशा कहता हूँ कि मैं भी यार आप लोगों के बीच में से ही हूँ, तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कभी-कभी हो सकता है मिस्टेक हो गई हो, तो वो मिस्टेक मैं नहीं देख पाऊंगा, आप इसको देखोगे, जब मैं आपको बताऊंगा तो हो सकता है आप उस मिस्टेक को पकड़ने की कोशिश करें। तो अगर कोई मिस्टेक हो गई हो इसमें, खास करके मैं बात इन्हीं इन्हीं चीज़ों के ऊपर कर रहा हूँ जो प्रोडक्शन स्टेट्स की बात मैं कर रहा हूँ, इसमें थोड़ी बहुत अगर कोई चीज़ हो तो उसको आप अपडेट करिएगा और आपको पता चल जाए तो मुझे भी बताइएगा, है ना। वैसे इसका जो एक अपडेटेड डाटा है वो मैं आपको बहुत जल्दी प्रोवाइड कराऊंगा। अभी मेरे पास सोर्सेज नहीं है उसकी, क्योंकि मैं ऐसी जगह पर जॉब करता हूँ जहाँ पर ये सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं हो पाती हैं ना। तो इसको मैं मंगा रहा हूँ बहुत जल्दी और एक वीक के अंतर्गत यानी एक वीक के बाद में मैं ये सारी सारी चीज़ें जितने भी प्रोडक्शन है अलग अलग चीज़ों के, उन सारी चीज़ों को आपको प्रोवाइड कराऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था टेन डिग्री चैनल जो है ये किस किस के बीच में है? ये अंडमान और निकोबार द्वीप के बीच में है। नाइन डिग्री चैनल लक्षद्वीप और मिनिकॉय को अलग अलग करता है, मतलब पृथक करता है। एट डिग्री चैनल मिनिकॉय और मालदीव को पृथक करता है। पाक स्ट्रेट या पाक जल डमरू मध्य भारत और श्रीलंका के बीच में है। ग्रेट चैनल सुमात्रा और निकोबार के बीच में है। मन्नार की खाड़ी ये दक्षिणी तमिलनाडु और श्रीलंका को पृथक करता है। कोको चैनल उत्तरी अंडमान और म्यांमार को पृथक करता है। और डंकन चैनल जो है ये दक्षिणी अंडमान और लघु अंडमान को पृथक करता है। प्रायद्वीपीय भारत किस हिमयुग में हिमानीकृत हुआ? प्रायद्वीपीय भारत का जो क्षेत्र है किस युग में वहां पर जो है बर्फ का आवरण जो है जमा हुआ था? हिमयुग यानी हिमानीकृत होने का मतलब है वहां पर बर्फ का विस्तार हुआ, तो ये प्लीस्टोसीन हिमयुग में जो है प्रायद्वीपीय भारत हिमयुग में हिमानीकृत हुआ। और झीलों की अवस्थिति से जुड़ा हुआ प्रश्न था, लोनार झील ये कहाँ पे है? ये महाराष्ट्र में है और ये एक प्रकार की क्रेटर झील है, है ना। उल्कापिंड कोई गिरा होगा प्राचीन काल में, तो उल्कापिंड जैसे ही पृथ्वी पर गिरा तो उसकी वजह से वहां पर गड्ढा बन गया, कालांतर में यही जो है लोनार झील के रूप में परिवर्तित हुआ। नक्की झील ये राजस्थान में है, कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में है, पुलीकट झील ये भी आंध्र प्रदेश में है, एक प्रकार की लेगुन झील है। कोयला क्षेत्र और ये क्षेत्र किन स्टेट्स में पड़ते हैं उससे जुड़ा हुआ प्रश्न था। करणपुरा ये आपका झारखंड में है, कोयला क्षेत्र है। सिंगरौली, सिंगरैनी, सॉरी सिंग, सिंगरेनी, सिंगरौली अलग है, सिंगरेनी कोयला क्षेत्र ये आपका तेलंगाना में है। नेवेली कोयला क्षेत्र ये आपका तमिलनाडु में है। कोरबा कोयला क्षेत्र ये छत्तीसगढ़ में है। तेल शोधक कारखाने नुमालीगढ़ असम में है, तातीपाका आंध्र प्रदेश में है। भारत में कुल तेल रिफाइनरीज की संख्या कितनी है अगर आपसे पूछा जाए तो तेईस तेल रिफाइनरी हैं कुल मिलाकर के, वैसे पच्चीस हैं, दो अभी एक तरीके से वो पूरी तरीके से चालू नहीं हो पाई हैं, अभी आ, कुछ दिनों बाद जो है चालू हो जाएंगी। तो अभी वर्तमान में जो कार्यरत हैं वो तेईस हैं, आगे जा करके पच्चीस हो जाएंगी। अभी आपको तेईस वाला डेटा याद रखना है। दर्रे, नाथुला दर्रा ये कहाँ पे है? सिक्किम में है और ये सिक्किम को चीन के तिब्बत वाले क्षेत्र से जोड़ने का काम करता है। लिपुलेख दर्रा ये उत्तराखंड में है, रोहतांग दर्रा हिमाचल में है और ये जो रोहतांग दर्रा है ये कुल्लू घाटी और लाहौल स्पीति घाटियों के बीच में है। पालघाट दर्रा ये केरला में है और ये नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिमी घाट की नदियां डेल्टा का निर्माण नहीं करती हैं और कारण है कि वे छोटे मार्ग से तीव्र गति से जो है चलते हुए कड़ी चट्टानों के ऊपर से प्रवाहित होती हैं। दोनों के दोनों सही हैं और कारण कथन की सही रूप से व्याख्या करता है। राष्ट्रीय राजमार्गों का सबसे लंबा नेटवर्क कहाँ पे है? यूपी में है। इसको थोड़ा सा देखिएगा, मैं किताबों में देख रहा हूँ तो यूपी मिल रहा है और मैंने एनएचएआई की वेबसाइट पर देखा था, यानी जो विस्तार है, नेटवर्क फैला हुआ है जो नेशनल हाईवेज़ का, वहाँ पर लंबाइयाँ दे रखी है। एक पीडीएफ फाइल थी, वो मैंने डाउनलोड करके देखी भी थी सुबह, तो उसमें जो है महाराष्ट्र में दे रखा है सबसे ज़्यादा जो आ, कह सकते हैं नेशनल हाईवे का नेटवर्क है लंबाई के अनुसार, और यूपी उसमें दूसरे स्थान पर है। तो एक बार इसको चेक कर लीजिएगा, है ना। सबसे लंबा राजमार्ग या नेशनल हाईवे कौन सा है? एन एच फोर्टी फोर है। सबसे छोटा national highway N H forty seven A है। और सबसे ऊंचा जो नेशनल हाईवे है आपका वो खारदुंगला राजमार्ग है। ये तीनों याद रखने हैं आपको। कोयला खदान और वे किस उत्पादक क्षेत्र में पड़ती हैं? तो बराकर जो कोयला खदान है ये दामोदर घाटी क्षेत्र में पड़ती है, और ये है कहाँ पे अवस्थित इसकी? पश्चिम बंगाल में। उमरिया ये सोन घाटी में पड़ती है और ये मध्य प्रदेश में है। सिंगरेनी ये तेलंगाना में पड़ती है और ये गोदावरी घाटी क्षेत्र के अंतर्गत आती है। तालचेर कोयला खदान जो है ये उड़ीसा में है और ये महानदी घाटी क्षेत्र के अंतर्गत आती है। भारत में जो एनर्जी का प्रोडक्शन होता है तो उसमें ऊर्जा स्रोतों का जो भाग है, मतलब कहाँ कहाँ से कितनी एनर्जी मिलती है, किससे ज़्यादा मिलती है, किससे कम मिलती है, तो उसके अनुसार एक तरीके से घटते हुए क्रम में सबसे ज़्यादा हमको एनर्जी किस सोर्स से मिल रही है, तो तापी ऊर्जा जो है सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन उससे होता है। उसके बाद में जलीय ऊर्जा, उसके बाद में वायु से ऊर्जा और सबसे लास्ट में आणविक ऊर्जा। ये क्रम आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। कथन कारण से जुड़ा हुआ क्वेश्चन, कोयले का अंतर्राज्यीय परिवहन, इंटरस्टेट ट्रांसपोर्ट जो है वो रेलवे के द्वारा संपन्न किए जाने वाले परिवहन का मुख्य घटक है। मतलब स्टेट्स के बीच में जो कोयले का ट्रांसपोर्ट होता है उसमें सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन रेलवे का है। कारण क्या है कि बंगाल झारखंड कोयले की खदानें पश्चिमोत्तर राज्यों को कोयला आपूर्ति का प्रमुख स्रोत हैं। तो ये स्टेटमेंट तो दोनों सही है, सबसे ज़्यादा जो इंटर स्टेट ट्रांसपोर्ट होता है वो रेलवे के द्वारा होता है, और बंगाल झारखंड कोयले की खदानें जो हैं वो पश्चिमोत्तर राज्यों को, नॉर्थ वेस्ट के जो स्टेट हैं उनको कोयला आपूर्ति का प्रमुख स्रोत है। बंगाल झारखंड से विशेष रूप से जो कोयला है वो नॉर्थ वेस्ट की तरफ भेजा जाता है। दोनों के दोनों सही हैं, लेकिन जो कारण है वो इससे संबंधित नहीं है, मतलब इसकी सही रूप से व्याख्या नहीं कर रहा है, तो ये याद रखेंगे। सुमेलन से जुड़ा हुआ प्रश्न है। हीरा जो है, हीरा में क्या होता है? कार्बन होता है, कार्बन का ही तो अपर रूप होता है ये। संगमरमर कैल्शियम होता है इसमें, रेत इसमें सिलिका, और माणिक्य रूबी इसमें क्या होता है? एल्यूमिनियम होता है। कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के संदर्भ में वनों का उच्चतम परसेंटेज, वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार ये डेटा है, सही है बिल्कुल। मिजोरम में जो है सबसे ज़्यादा परसेंटेज अगर देखा जाए, मतलब मिजोरम यानी किसी भी स्टेट के उसका जितना भी भौगोलिक क्षेत्र है, उसका जितना भी ज्योग्राफिकल एरिया है, उसके हिसाब से परसेंटेज में सबसे ज़्यादा वन कहाँ पे है, तो मिजोरम में है। यहाँ पर मिजोरम का जो कुल भू क्षेत्र है उसके लगभग चौरासी पॉइंट पाँच तीन परसेंटेज भूभाग पर जो है वन पाए जाते हैं मिजोरम में। दूसरा स्थान अरुणाचल प्रदेश का आता है, तीसरा मेघालय का और चौथा मणिपुर का। सुमेलन से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, जूट उद्योग विशेष रूप से कहाँ पर जो है प्रचलित है? पश्चिम बंगाल में। चाय का उत्पादन सबसे ज़्यादा असम में होता है। रबर का उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है? केरला में होता है। गन्ने का उत्पादन सबसे ज़्यादा यूपी में होता है। तो आप देख रहे हैं कि इस तरीके के प्रश्न ज़्यादा हैं। एक तो आपके मैचिंग वाले क्वेश्चंस Indian geography में सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं और यहाँ पर विशेष रूप से जो खनिज वगैरह हो गए, है ना, फसलें वगैरह हो गई, इनके प्रोडक्शन से जुड़े हुए क्वेश्चंस की संख्या थोड़ी सी ज़्यादा रही है। तो इन चीज़ों पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। दर्रों की बात करते हैं, नाथुला दर्रा सिक्किम, ये रिपीट हो गया दोबारा क्वेश्चन, ये पेपर में भी रिपीट हुआ था, दोबारा लिख गया है। वैसे मैं जो रिपीटेड क्वेश्चन है उनको इसमें मैंने इसमें से हटाने का प्रयास किया। काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे थे जो रिपीट हुए थे, साल दर साल जो है उनका पुनरावृत्ति हुई थी, तो उनको मैंने हटाया है, लेकिन लिख गया है। नाथुला सिक्किम में है, लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड में है, रोहतांग दर्रा हिमाचल प्रदेश में है, पालघाट दर्रा आपको पता है केरला में है। हिमालय की सबसे नवीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो ये शिवालिक है, ठीक है। दक्षिण में धौलाधार से शुरू होकर के उत्तर में ये कांगड़ा तक फैली हुई है और इसकी औसत ऊंचाई 1500 से 2000 मीटर तक जो है इसकी एवरेज हाइट है। सीनोजोइक या फिर उसको प्लायोसिन युग भी कहते हैं, उसमें इसकी उत्पत्ति हुई है शिवालिक श्रेणी की। इसको उप हिमालयी श्रेणी या इसको बाहरी हिमालय के नाम से भी जाना जाता है। अधिपादक जिनको एपीफाइट्स कहा जाता है, ये मुख्यतः पाए जाते हैं। आपको ये बायोलॉजी जैसा क्वेश्चन लग रहा होगा, बॉटनी जैसा, लेकिन क्योंकि ये वनों से रिलेटेड था तो इस वजह से मैंने इसको इसमें डाल दिया। अधिपादक या एपीफाइट मुख्यतः किस प्रकार के वनों में पाए जाते हैं? ये विषुवतीय वनों में पाए जाते हैं, है ना। एपीफाइट, एपीफाइट क्या होते हैं? ये वे पौधे हैं जो दूसरे जीवित पौधे पर उगे होते हैं या लगे रहते हैं, मतलब डायरेक्टली ये मृदा से कनेक्टेड नहीं रहते, इनकी जड़ें जो होती हैं वो मिट्टी में नहीं रहती हैं और मिट्टी में इनकी जड़ें नहीं रहती हैं, इसी वजह से इनको वायवीय पादप भी कहते हैं, मतलब वायु में पादप, एरियल प्लांट्स भी इनको कहते हैं। और इनमें पर्ण हरित पाया जाता है, क्लोरोफिल इसमें होता है, इस वजह से ये भोजन जो है वो अपना स्वयं बनाते हैं। भारतीय मानक समय से जुड़ा हुआ प्रश्न, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर को भारत का मानक समय कहा जाता है। ये मिर्जापुर यूपी में पड़ता है, ठीक है, साढ़े बयासी डिग्री देशांतर। और प्रश्न पूछा जाता है कि भारतीय मानक समय जो है ये किन किन स्टेट से गुजरता है, तो ये उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, इनसे होकर के जो भारतीय मानक समय रेखा है ये गुजरती है। और भारतीय मानक समय जो है ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पाँच घंटा आगे चलता है। कुल रेशम उत्पादक शीर्ष राज्यों की बात करते हैं। सबसे ज्यादा रेशम का उत्पादन कर्नाटका में होता है, सेकंड स्टेट है आंध्र प्रदेश, थर्ड है असम, फोर्थ है झारखंड। भारत में उत्पादित रेशम का लगभग 70% जो रेशम है वो किस प्रकार का रेशम है? शहतूत रेशम है, मतलब शहतूत के पेड़ पर जो रेशम के कीड़े पाले जाते हैं उस टाइप का रेशम जो है सबसे ज्यादा प्रोडक्शन उसका होता है, लगभग 70%। टसर रेशम जो होता है उसका सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कहाँ पे होता है? झारखंड में। इरी रेशम का सबसे ज्यादा प्रोडक्शन कहाँ पे होता है? असम में। और मूंगा रेशम का भी सबसे ज्यादा उत्पादन असम में ही होता है। ओवरऑल देखा जाए तो भारत रेशम उत्पादन में दूसरे स्थान पर है। पहले स्थान पर सबसे ज्यादा प्रोडक्शन जो रेशम का होता है, सिल्क का होता है, वो कहाँ पे होता है? चाइना में होता है, है ना। तो ये पहला पार्ट हो गया Indian geography क्वेश्चंस का। अब यहाँ से आप इसको एनालाइज करेंगे, इसकी जो पीडीएफ है वो मैं कल डाल दूंगा टेलीग्राम पे।
तो उसको देख लीजिएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा और इन क्वेश्चंस को बार बार रिपीट कीजिएगा। सेकंड पार्ट इसका कल आ जाएगा, है ना। अब यूपी वाले क्वेश्चंस को मैं आपकी जो यूथ कंपटीशन टाइम की बुक है उसी से कवर कर रहा हूँ। हालांकि मैंने इससे पहले जो एक बुक थी मैंने आपको बताई थी तथ्यसार, क्योंकि तथ्यसार मैंने काफ़ी बार पढ़ी है और क्योंकि उसमें हर साल जो बुक आती है घटना चक्र की तथ्यसार यूपी स्पेशल से रिलेटेड, उसमें हर साल केवल जो करंट वाले पोर्शन होते हैं उनमें थोड़ा सा वो अपडेशन देते हैं, बाकी की जो स्टैटिक पोर्शन है वो सेम ही रहता है। आपको पता है, आपके पास पुरानी भी होगी, अगर एक दो साल पुरानी तथ्यसार होगी तो वो भी आपके पास देखा होगा। नई वाली में और पुरानी वाली में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं होता है, बस कुछ करंट वाले जो टॉपिक होते हैं वो थोड़े से उसमें अपडेट हो जाते हैं। तो क्योंकि मैंने वो तथ्यसार काफ़ी बार पढ़ी है और इसके बाद में आज मेरे पास एक बुक थी आपकी यूथ कंपटीशन टाइम की, तो क्योंकि मुझे आपको previous year question तो देने ही देने, तो पेपर में जितने भी previous year questions आए हैं अब तक पूछे गए हैं यूपी स्पेशल से रिलेटेड, तो वो सारे के सारे यूथ में मिल ही जा रहे हैं और ऊपर से वो चैप्टर वाइज बटी हुई है। तो मैं सोच रहा हूँ पूरी की पूरी बुक ही आपको यहाँ से मैं उसको कवर करा दूंगा, दो वीडियो बना दूंगा उसकी, लगभग सौ प्लस पेज हैं उसमें, तो पचास पचास पेजेस एक बार मैं कवर करके दो बार मैं उस पूरी बुक को मैं आपको बता दूंगा। दो तीन बार उसको सुन लीजिएगा केवल, उसी में से आपका काम हो जाएगा। क्योंकि वो इसलिए करा रहा हूँ मैं क्योंकि previous year questions भी उसमें आपके जो है पहले से ही सम्मिलित हैं और केवल आर ओ आर ओ के नहीं, यूपी पीसीएस में भी जितने प्रश्न पूछे गए अब तक यूपी स्पेशल के, तो वो भी उसी में जो है इंक्लूड हैं। इसके अलावा यूपी की जो अन्य परीक्षाएं हैं उनमें यूपी के प्रश्न जितने भी पूछे गए हैं वो भी उसी में सम्मिलित हैं। और मैं उस पर ज़्यादा फोकस करने के लिए आपसे क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मैंने जो आपके लिए स्ट्रेटजी वाली वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको बताया था कि यूपी वाले पोर्शन पर आपको विशेष रूप से थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना है। तीन चार पोर्शन जो थे मैंने बताया था, इनको थोड़ा सा ज़्यादा अच्छी तरीके से पढ़ के जाइएगा, क्योंकि अब धीरे धीरे यूपी का ट्रेंड जो है बढ़ेगा एग्जाम्स में यहाँ से आगे, और इस बार भी आपको यूपी के ठीक ठाक प्रश्न देखने को मिलेंगे, चाहे आप आर ओ आर ओ की बात करें, चाहे यूपी पीसीएस की बात करें, यूपी के ठीक ठाक प्रश्न पूछे जाएंगे, तो इसको आप बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। तो यूपी को इसी वजह से मैं उसी पूरी बुक से ही आपको यहाँ पर उसकी जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं सारी की सारी यहाँ पे करा दूंगा, है ना। तो तैयारी करते रहें बढ़िया तरीके से, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को अपने मित्रों के साथ में शेयर ज़रूर करें, और आगे जो भी चीज़ें यहाँ से संभव होती रहेंगी मैं आपको प्रोवाइड कराता रहूँगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे फिर एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।